दुर्गापुर में नेशनल वोलेंटियर फोर्स अग्थात एन्वी एफ के हेट क्वाटर में विसकर्मा पुजा के आउसर पर आयोजीत कारेकरम के दवरान पुलीस पर हमला किये जाने का आरोप है बताया जाता है कि पुलीस को तेजगती से लाउड स्पीकर बजाने की सिकायत मिली थी पुलीस जब लाउड स्पीकर बंद करवाने गई तो अचानक उस पर हमला किये जाने का आरोप है इस हमले में दुर्गापूर के को कोबें ठाने के एक एसाई गंभीर रूप से घाय लोगा हैं उन्हें इलाज के लिए दुर्गापूर के एक गैर सरकारी अस्पताल में भरती कराया गया वहीं दूसरी तरफ इस घटना के बाद पुलिस ने व्यापक रूप से धर पकड अभियान चलाया और पुलिस कर्मियों पर हमला करने के आरोप में चार एन्वी एफ कर्मियों समेत नौ लोगों को गिरपतार किये गए इन सभी आरोपियों को बिरस्पती बार को दुर्ग पुलिस कमिशनरेट के डी सी इस्ट अभिसेख गुपता ने बताया कि एन्वी एफ के बठालियन में विश्वकर्मा पुजा के बिसरजन के दवरान अस्थानी लोगों ने कुछ गडबड़ी की सिकायत की थी सिकायत मिलने के बाद पुलिस जब वहां पहुँची तो पुलिस पर भी हमला किया गया जिसमें एक ASI घायल हो गया है इसके बाद पुलिस ने थाने में मामला दर्ज किया और इस मामले में 9 लोगों को गिरफतार किया गया है अलगे अटा कंप्लेंट इर पौर विसर्जन ने इन तो जोगी इस्टर्बेंस होची तो लेट नाइटे वोटर कंप्लेंटे आमदे को को बन थान अर मोबाइल वन रिस्पॉंड कोरे रिस्पॉंड कोरार समय देखे जे एक प्रोब्लम होची लो तो बत फेसे इन एक प्रोब्लम होची लो कि अमदे रिस्पॉंड कोरते जोखन गया ची होए तो इकच्टू इस्टर्बेंस होए ची ओखने लो कल लोक लोको जन और कॉल कोरे चीलो अक्चली तो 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 अँच्टू इस्पॉंड आटाक को रहा है जोगुष को रहा है दुर्गापूर से साधन रूज के साथ राम बावुयादव की रिपोर्ट पब्लिक टाइम्स I am Dr. Radha Krishna, I am a gastroenterologist and a liver specialist. So I do visit Durugapur once a month. I stay here for two days. So we do different types of procedures pertaining to gastroenterology and liver. So we have a range of evaluations that we do here. We do the routine endoscopy, colonoscopy. Starting from there, we have advanced technologies like nasal endoscopy, liver fibroscan, capsule endoscopy. झाल